धोल वागशे, शरनाईना सुर्रेला शे, रंगोलियों पुरा शे, दिवडाओ प्रज्वलित थशे, भव्वे आतश बाजी थशे, मिठाईयों खवडा वाशे, हने चारे एक ओर उत्साने उमंग जुवा मल शे, फरी एक वार दिवाली नो पर्व मना वाशे, ज्यारे प्र सदियोथी राह जोवाती हती, ये हवे आंगने आवीने, उम्रे आवीने उभी छे, आयोध्यामा भगवान श्री रामनी प्राण प्रतिष्ठा 22 जान्युवारी थवानी चे, त्यारे तैयारियों तड़ामार हो ये स्वाभाविक छे, पन केवी हशे राम ललानी मूर्ती, काया मुरत्मा प्रभू श्री रामनी प्राण प्रतिष्ठा थोशे, भगवान माटे क्या क्या थी शूशू भेट सोगादो आवी रही जे, आ तमाम सवालों, आ तमाम उत्सुक्त तमारा मनमा उत्भववा स्वाभाविक छे, तो संदेश विशेश मा सवधी पहला, तमार या बधी जुत्सुक्ताने सवालों ना चवाब। कारण के आपना प्रभूश्री राम अवध नगरीमा पधारी रहा से, राम ललानी मुर्तिनी प्राण प्रतिष्ठा थवानी से, जे राम मंदिरना निर्मान माटे वर्षो सुधी संघर्ष थयो, राम भूमी माटे आंदोलन थया, अने एक राम भक्तोय पोताना जीवा प आवती जाई छे, तेम तेम राम भक्तोनो उत्सा बेवडातो जाई छे, अन्तिम घडीनी तैयारियो पूर जोर्ष मा चाली रही छे, आंगने आवडो मोटो अवसर होए, त्यारे सर्व श्रेष्ठ आयो जन होए, एमा कोई बेमत न थी संदेश न्यूजना दर्शेको बुदना टिवी स्क्रीन माज अवध नगरीनी घरे बैठा मुला कात लेशे, राम मंदिरना निर्मान नी प्राण प्रतिष्ठानी तैयारियोंने नचीक थी जोशे, अने जाने आप आयो ध्या माज छो, एवी अनुभूती आपने संदेश स्विशेश नो आ एहवाल कराब वाजे रहोशे, सौथी पहला आयो ध्याना ए भव्य अने दिव्य राम मंदिरना निर्मान नी वाद करिये, श्री राम जन्म भूमी ट्रस्टना महा सचीव चमपत राय, मंदिर अने तनी सुविधाव अंगे जानकारी आपी, आ राम मंद नू कामकाच चाली रहोशे, मंदिरनी चारे तरफ दिवाल चनवा मा आवीशे, मंदिरनो प्रवेश द्वार पुर्वधिशामा राखवा मा आवेशे, आयो ध्यामा राम मंदिरनू निर्मान कार्यम मे बे हजार बावीसमा शरू थायोधू, राजस्थान ना बंसी अर्पूर विस्तार माथी गुलाबी रंगना पत्थर मंगाववा माव्याता। चारो और मंदिर के यहां पे वाल की गड़ी की खड़ी की गई है, 14 मेटर की उंचाई की है, जो 8 मेटर नीचे है और 6 मेटर उपर है, ऐसी वाल जो नदी का कितना भी बहा हो, उसको तोड़ नहीं पाएगे, गोकंप होने के बहुजूद भी यहां पे मंदिर के जो खंबे है उतका स्टाइबिलिटी आनलेस की आगा है, और CBRN सेडिबिक दियाए कि 1000 साल के लिए उठीकेगा, तो हम यकीन और डंके की चोट पे कह सकते कि 1000 साल तक मंदिर ठीकेगा तमाम भक्तो अयोध्यामा प्रभुश्री रामना दर्शन करी शके, एवु सम्पूर्ण पने ध्यान राखवामा आविशे सीडियो चडवामा तकलीफ न पने, एमाटे दिव्यांग जनो माटे लिफ्टनी सुविधा राखवामा आवशे अयोध्यामा श्रद्धालू ओ माटे यात्रालू सुविधा खेंद्र बनाववामा आवशे फिलिग्रिमेज फैसिलिटी सेंटर पासे नानी होस्पिटल नू निर्मान करवामा आविशे अहीं देश भरमा थी दूर दूर थी राम भक्तो आवशे त्यारे तेमना माटे मंदिर पदिस्वर मा विशाल क्लोक्रूम बनाववाम आववेवशे 25,000 दर्षन आर्थियोंनी मुलाकातने ध्यानमा राखी आ क्लोक्रूम बनाववाम आववेवशे अने आ कलोकरूम ना कारणे लोकोई सामान मुकवा क्याई भटकवू नहीं पड़े राम मंदिर नी चारे बाजु जुदा जुदा भगवान विराजमान थशे एक तरफ महदेव, बीजी तरफ सूर्य देवता, त्रीजी तरफ माता भगवती अने चौथी तरफ शुरी गनेश विराजमान थशे आ सिवाई राम मंदिर ना परीसर मा साथ नाना मंदिर पन तयार करवा माउशे साथ महिना बाद आ मंदिर तयार थशे इसके भी चारों भुजाओं पर छे मंदिर हैं एक कोने पर एक कोने पर सूर्य भगवान का मंदिर होगा राम सूर्य मंदिश में पैदा हुए दूसरे करणर पर संकर्जी का मंदिर होगा फर्ड करणर पर भगवती का मंदिर होगा देवी का और चोथे तोले पर गणाई जी का मंदिर होगा आने हवे बाद राम मंदिर नी विशेशता होनी राम लला नी मूर्ती केवी हशे जानवानी उत्सुकता दरेक राम भक्त ने होई एवाद स्वाभावीक छे राम लला इटले श्री रामनू बाल स्वरूप पांच वर्षनी उमरना भग्वान श्री रामनी आखो केवी हशे प्रभूनों चहरो केवो हशे एमनू स्मीत केवो हशे भग्वान श्री रामनू बाल स्वरूप केवो हशे आ मूर्ती नी दिव्यता केवी हशे तमाम सवालूना जवाब अहिया से राम ललानी मुर्तीनी विशेश्ताओ पर एक नजर करो अत्यारे त्रोण मुर्ती कारो श्री रामना बाल स्वरूपनिया मुर्ती तयार करी रहा से राम ललानी मुर्तीनी उँचाई 51 इंच राखवा मावी से आउँचाई रामललाना पगना अंगुठा थी लई तेमना ललाट सुधीनी से माथा पर एक मुकुट हशे अ त्रोणे मुर्ती कारो माथी जैमनी बनावेली मुर्ती साउथी वधु दिव्यताना दर्शन कराऊशे जमा साउथी वधारे कोमरता जुआ मल शे ये मुर्ती नी पसंद्गी करवा मावश है तलवे से लेकर पैर के हूठे से लेकर ललाट 51 इंच ललाट के उपर ये आ जाएगा वो अलग है हमारा संब्द ललाट तक है खड़ी मुर्ती तीन मुर्तिकार मना रहा है आगामी एक हफते में कौनसी मुर्ती सबसे अच्छी बन पाई किस मुर्ती में दिवाइननेस और बाल, सुलब, कोमलता, सुकोमलता दोनों आई है उसमें देवत्व भी होना चाहिए, डिवाइननेस और उसमें पांच मर्श के बालक का सुको मिल चेहरा भी होना ची उसका सेलेक्शन किया जाए राम मंदिर नी प्राण प्रतिष्ठा भले 22 जान्युवारी थवानी होए पना उत्सव एक दिवस नो न थी प्राण प्रतिष्ठाना अठ्वार्या पहला आख्षी अयोध्या नगरी मा दरोज उत्स उजवाशे त्यारे राम नगरी अवध मा कया दिवसे किवा प्रकार्मी तैयारी जुवा मलशे किवी उजावनी करवामा आउशे हवे जो तैना पर एक नजर करिये तो सोड जानिवारिये सर्यू किनारे श्री राम जन्म भुमी ट्रस्ट ना यजमानो शाही स्नान करशे डश्वीद स्नान विश्णू पुजन सहितनी विधी थशे राम मंदिरना आंदोलनमा बलिदान आपनारने श्रद्धान जली आपवामा आउशे सत्तर जानिवारी राम ललानी नव निर्मित मुर्ती साथे कलश्यात्रा नी चलशे मूटी संख्यामा राम भक्तो आख लश्यात्रा मा जूडाशे अधार जान्युवारी मंडप प्रवेश पहला पूजन, वास्तु पूजन, वरुन देवतानी पूजा, विग्न हर्ता श्री गनेशनी पूजा, मुर्ती का पूजन, तमाम पूजन विधी साथे राम ललानी मुर्तीनों जला धिवास थक्षे 29 जान्युवारी, राम मंदीर मा विशेश विधीमा अगनी प्रजवलित कराशे 20 जान्युवारी, 21 कलश्मा एकत्रीत करायेला जुदी-जुदी नदियोना पानी थी राम मंदीर ने पवित्र कराशे 21 जान्युवारी, 125 कलश्मा भरायेला पानी थी राम ललानी मुर्तीनों दिव्यसनान थशे शास्त्रोक्त विधी अने हवननी साथे दिव्यसनान कराशे राम ललानी मुर्तिनों शश्क्या दिवास थशे, अने ते बाद स्थापना अने पछी ए दिवस आवी जर्शे, जेनी राह वर्षो थी नहीं, पन सदियो थी जोवाती आवीचे 22 जान्युवारी 2024 आतारीके अवध नगरीमा प्रभूश्री राम नी मुर्तिनी प्राण प्रतिष्ठा करवामा आवशे मध्याहन समय, मुर्ग शिरा नक्षत्रमा प्राण प्रतिष्ठानी महा पूजा करवामा आवशे कारण के प्राण प्रतिष्ठा माटे चोर्याशी सेकंड नू अती सुक्ष्म मुरत नक्की करवा माविवशे काशी विश्वनात ना ज्योतीशाचार्य पंडित गनेश्वर शास्त्री द्रवीडे आ मुरत काडिवशे मतलब के मद्याहन काले 12 वागी ने 39 मिनिट आठ सेकंड ति आ मुरत शरू थशे जे 12 वागी ने 30 मिनिट 32 सेकंड पून थशे अन्य आ विशिष मुरत मा श्री राम ललानी मुरतीनी प्राण प्रतिष्ठा करवा मावशे प्राण प्रतिष्ठा पून थायाबाद महा अर्थी करवा मा आवशे आ प्राण प्रतिष्ठानों प्रसंग अहीती हासिक बनी रहेशे एमा कोई बेमत न थी वड़ाप्रधान नरेंद्र मोधीनी उपस्थितीमा भव्य अने दिव्य राम मंदिर नी प्राण प्रतिष्ठा पूजा थशे आरेसेस ना सरसंग चालक मोहन भागवत उतर प्रदेश ना मुख्य मंत्री योगी आदित्यनात राजय पाल आनंदी बैन पटेल श्री राम जन्म भूमी मंदिर ट्रस्ट ना अध्यक्ष अने चार हजार संतो प्राण प्रतिष्ठा ना पर्वपर खास उपस्थित रहशे वनवासी संतो ने पणा मंत्रन आप्पा मा विवशे असिवाई राम मंदिर माटे बलिदान आपना राओना परिवार देशना वीर जवानों सहित्ते कारों कवियों लेखकों आम जुदी जुदी शुरैनी तैयार करवा मा विशे अने ए अंतर्गत मेहवानोंने आमंत्रन आप्पा मा विवशे पराठ प्रिथ्था की पूजन विदी सोरा जन्वरी से ब्रारणद होगी, वाई जन्वरी को पूरी होगी, अंतिम पूजन तोपैर बारा बज कर बीस मिनट पर वाई जन्वरी होगा, प्रदान्मंत्री जी स्वयम रही सरसंग चालाकरा ट्रेस उिसक संग मोहंचरा पागवत रही राच्यपान उत्रमडेश आंदिबेल रही मुख्यमंत्री उत्रमडेश योगी जी रही मयन मिर्टुकपाल्दर्गी अध्यक्स टरस्ट रही देश के 4000 संतों को बलाई है उनको नाम लिखे गए सभी परामपरा है प्रभूश्री राम माटे भेट सोगादो पहुचाडवामा आवी रही से जो तेना पर नजर करिये तो प्रभूश्री राम ना मौसाल 36 गड़ती विशेश भोग आवशे मौसाल माथी 3000 हजार क्विंटल चोखा मुकला शे 36 गड़ना तमाम जिल्लाव माथी चोखा एकत्र कराया शे एक साथे आटली वदी मात्रा माँ चोखा पहली वार मुकलवामा आवशे भगवान श्री राम नी सासरी माथी 51 प्रकार नी मीठाईयो साथे सुका मेवा दहीं माखन सहितनी विविद मान्गियो चांदीना वासनों कपड़ा आभूशनों मुकला शे हैद्राबाद माथी प्रभूश्री राम नी चरण पादुका उत्तर प्रदेश ना एटामा अश्ट धातु माथी तैयार करायेलो 21 किलो नो खंट गुजरात ना वडोद्रा माथी 108 फूट लामबी अगरबत्ती तैयार करायीचे राम मंदिरना प्राण प्रतिष्ठा महत सहो अनी तैयारियो अने अनी दिव्यतानी तो वाद करी पण हवे वाद करवीश अयोध्यामा आवेला प्रभुश्री रामना एक एवा मंदिरनी जानी दिवालो रामायाणनी कथा संब्लावेशे अहीं एक महर्शी वालमीकी मंदिर आवेलूचे आ मंदिरनी दिवालो मा श्री राम चरित मानस लखवामा आवेलूचे रूडो अवसर उम्रे आवीने उभोशे अने आ अवसर प्रभूश्री रामना आंगनेशे तो स्वाभावीक रिते तैयारियो तला मार होवानी सदियोनी राह हवे पून थवाजे रहीशे त्यारे नमात्र भारत पन समग्र विश्व प्रभूश्री राम ना भव्य आने दिव्य प्राण प्रतिष्टा महत्सवनू साक्षी बनवानूँशे अने एक्षान अदभूद अविस्मरणिया अने अकल्पनिया हशे दिरो रिपोर्ट संदेशनियोज